विद्याथी मित्रों हवे आपने दोरण छोमा हिंदी विश्याई मा प्रक्रण बे अनुठे इंसान निजर्जा करीशू प्रक्रण दो अनुठे इंसान यानि कि विशिष्ट इंसान अनुखे इंसान इस इकाई में दो प्रसंग हैं प्रथम प्रसंग फ्रांस के महान शाषक यानि की राजा नेपोलियन वोनापाट के बचपन पर आधारी थें, जो हमें सत्य एवं प्रामानित्ता की राह पर चलने की प्रेणा देता हैं, जबकि दोसरे प्रसंग में केरल की देशबक्त लड़की कौमोधी के सच्छे दान का नेरुपण हैं, फ्रांस मा नेपोलियन नामनों एक महान राजा थही गयो, ती नानू हतो त्यार्थी तेनामा कितला गुणों हता, जेने अनुलक्षी ने अहीं एक वार्ता प्वम आवी छे, एसा था नेपोलियन, नेपोलियन जब छोटा लड़का था, तबी से वह सत्य वादी था, नेपोलियन जबे नानों चुकरों हतो, त्यार्थी ते सत्य बोल्णावाळों हतो, एक दिन वह अपनी बहन इलाईजा के साथ, आख मी चोनी खेल रहा था, एक दिवस्ते तेनी बहन इलाईजानी साथे संता कुकडिनी रमत्रमी रह हो थो, इलाईजा छेपे इलाईजा संता एली हती, और नेपोलियन उसे डुन्ने के लिए इधर उधर दोड रहा था, अनि नेपोलियन तेनी शोद्वा माटे आम तेम दड़ी रहो हतो, अचानक वह एक लड़की से जा टकराया, अचानक ते एक छोकरी साथे अथडाय गयो, लड़की अमरुद बे तेचवा माटे लईजयी रही हती, नेपोलियन के डखराने से उसकी तोकरी नीचे गीर पड़ी, नेपोलियन चोडि अथडावने कारणे तेनी तोकरी नीचे पड़ी गयी, किचड होने के कारण उसके शारी अमरुद खराब हो गए, किचड होवाने कारणे, तेना पूती हुई कहने लगी। ते रोता रोता केवा लागी। अब माको मैं क्या चवाब दूगी। हवे हुमाने शुँ चवाबा पीश। इलाईजा कहने लगी। चलू बईया, हम यहां से भाग चले इलाई जाजी नेपोलेनी बहेन अती ते डरी गई अने केहवा लागी चलू बई, आपणे न्याथी बागी चेईगी नेपोलेनने का हान नही बहन हमारे कारण हीतो इसकी हानी हुई है नेपोलेने कहिँ, ना बहेन आपणा कारणेतो तेने नुक्षान धयुचे यह कहका नेपोलेनने जेब मेर रखे तेन छोटे सिक्के उस लड़की को देखर कहा आम कही नेपोलेनने खिसा मा रहेला त्रोन नाना सिक्का ते चुक्रीने आपीने कहिँ बहन मेरे पास ये तीन ही सिक्के हैं तुम इन्हे लेलो बहन मारी पास से आ त्रोन सिक्का छे तु एने लहले इन तीन सिक्को से क्या होगा मेरी मा मुझे बहुत मारेगी आ त्रोन सिक्का ती शुँधा से मारे मा मने खोब मार शे लड़की ने कहा अच्छा तो तुम हमारी साथ गर चलो, सारू तो तुम हमारी साथे अमारा करे चाल, हम तुम्हें अपनी मा से और पैसे दिलवा देंगे, अमे तने अमारी मा पासे ती बिजा पैसा अपावी देशू इस पर इलाई चाने नेपोलियन सी कहा, पईया इसी कर ले माना, पैसे लड़की को अपने साथ कर ले गया, ते चोकरी ने पुतानी साथे गर ले गयो मा को गटना की जानकारी देखकर बोला माने गटनानी बद्दीच चानकारी आपी ने कहिँ मा आप मुझी जो चेप खर्च देती हैं उसमें से इस लड़की को पैसे दे देजिए मा तमे मने बापरवा मटे जी पैसा आपो छो तेमा थी आचुकरी ने पैसा दैदो ठीके मैं तुम्हारी सच्चाई से खोशुँँ मा एक गहुँँ सारू मुँ तारी सच्चाई थी खोश छुँ मगर याद रखना अब तुम्हें एक मैने तक जेप खर्च केलिए कुछ बी नहीं मिलेगा पणि याद राख जे कि हवे ताने एक मैना सुधी वापरवा माटे कई नहीं मले मा ए कहुँँ ठीके मा नेपोल्यन ने हस्ती हुए कहा सारू मा नेपोल्यन हस्ता हस्ता कहुँँ माने उस लड़की को दो बड़े सिक्के दिये मा ए ते छुग्रीने बै मुट्टा सिक्का आप्या वा कुशी-कुशी गर लोड गई ते खुश्ताईने गरे पाची फरी नेपोल्यन को दख्का देने की सजा तो मिली नेपोल्यनने दख्को वाग्यो एनी सजा तो मली परंथु सत्य की पतपर चलने के कारण उसे यह सजा बुगतने में अत्पूत आनंदाया परंथु सत्यना रस्ता पर चालवाने कारणी तेने आ सज्या बुगवामा अनिरू आनंदाव्यो वास्तवमे नेपोल्यन सज्चाईके पतपर चलने वाला इंसान था वास्तव कुमा नेपोलियन सक्चैना मार्ग पर चालवावालू मानस हतो बचपन से ही उसे खुद पर द्रट विश्वास था नान पंटी तेने पोता ना उपर द्रट विश्वास हतो और द्रट इच्छा शक्ती भी और ईच्छा शक्ती पॉं हती दूसरा प्रसंग हैं सच्चा दान इतले के साच्चू दान मालबार केरल की बात हैं मालबार जे केरल मावेलू छे त्यानी वाद छे वहां बढगरा नाम के एक गाउ में सबा का आयोजन किया गया त्या बढगरा नामना एक गाम मा सबानू आयोजन कर्यू हतू गांधीजी ने अपने बाशन में गांधीजी ये पोताना बाशन मा सबामें उपस्तित सबी बहनों से जेवरो की बेख मांगी सबामा आवेला बद्दाज बहनों ने दागी नानी अबुशन नी बेख मांगी पुत्तानु बाशन पतावीने गांधीची तेनने बुली लगावीने बेच्वा लाग्या। उसी समय कौमुदी नामकी सोलह वर्ष की एककन्या तीरे से मंच पर चड़ आई। तेज समय कौमुदी नामनी एक सोल वर्ष नी छोकरी दीरे थी मंच उपर आवी। उसने एक हाथ की सोनी की चुडी उतारी। तेने तेना हाथ मा रहेली सोनानी बंग्डी उतारी। उसी गांधीची को देते हुए बुली। तेने गांधीची ने आपताव बुली। क्या आप मुझे अपने हस्ताक्षर देंगे। शुँ आप मने तमारा हस्ताक्षर आपशो। गांधीची हस्ताक्षर कर ही रहे थे कि उसने दुसरे हाथ की चुडी बी उतार दी। गांधीची हस्ताक्षर करी रहा हता कि तेने बीचा हाथ नी बंग्डी पन उतारी दी। यह देखकर गांधी जी ने कहा अरी पगली लड़की दोनों चूडियां देने की जरूरत नहीं है आजो इने गांधी जी ये कहिँ अरे गांधी चुकरी बन्ने बंग्डियों आपवानी जरूर न थी एकी चुडी लेकर मैं तुम्हे अपना हस्ताक्षर देदूंगा एकच बंग्री लईने हुँ तने मारा हस्ताक्षर आपिदैश इसके उत्तर में कौमोदी ने अपने गलेका स्वन्न हार उतार लिया एना उत्तर मा कौमो दिये पुताना गळानो सोनानो हार उतार्यो गांधीजीने पुछा तुमने अपने माता पितासे आग्न्या लेली है न गांधीजी पुछू ते तारा माता पितानी आग्न्या तो लेदी छेने बीना कोई उत्तर दिये उसने कानों में सेज रत्न जडित बुण देबी निकाल लिये कई पन उत्तर आप्या बीना तेने कान मां थी रत्न जडित बुट्टी ओपन काडिली दी गांधी जीने पुछा तुमने इन अबुशनों को देने के लिए अपने माता पिता से आगना लेली है न? गांधी जी ये कहिऊं? ते आ घरेना अपवा माटे तारा माता पितानी आगना लेली दी छे न? कवमोदी कोच उत्त देती इससे पहल लेही, किसी ने कहा इसके पिता तो यही है न? कवमोदी कईक उत्तर आपे? ए पहला ज कोईके कहिऊं? आना पिता तो अहीं च छेने? मान पत्त्रों नी बोली बुलवा मा ते ओज बोली लगावी ने? तमने मदद करी रह्यां छे? अब गांदीजी ने कवमोदी से कहा तुम्हे यह तो मालूम होगा कि यह गहने दे देने के बाद तुम फिर नए गहने नहीं बनवा सकोगी? हवे गांदीजी यह कवमोदी ने कहिँ तने एक तो खबर हशे कि आगरेना आपी दीदा पची तो फरी थी नवा गरेना नाई बनावी शके? कवमोदी ने यह शर्त द्रड्ड ता पुर्वक स्विकार कर ली? कवमोती ये आ शरत मकम ता पुर्वक स्विकारी ली थी गांधी जी ने हस्ताक्षर करने के बात यह वाक्य लिखा लिख दिया गांधी जी ये हस्ताक्षर करया पची आ वाक्य लख्यू तुम्हारे इन आपूशनों की अपेक्षा तुम्हारा त्याग ही सच्चा आपूशन है तारा आ घरेणा करता तारो त्यागज खरू करेणू छे सच हैं देश प्रेम से बढ़कर कुछ नहीं साच चीज देश प्रेम थी चड़ियातू कश्चू नत्थी अहीं आ प्रक्रणी चर्चा पूरी थाए छे शब्दार्थ गर काम और वर काम विबाग मा लखवा